Hello दोस्तों नमस्कार। इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट काफ़ी बड़ी अपडेट आप सभी स्टूडेंट के देने वाला हूं। दोस्तों थर्टी सिक्स कन्वोकेशन का पोर्टल लाइव कर दिया गया, रजिस्ट्रेशन फॉर्म को लाइव कर दिया गया। इस बार किन किन स्टूडेंट्स को थर्टी सिक्स कन्वोकेशन में डिग्री अवार्ड की जाने वाली है, पूरा डिटेल में इस वीडियो में समझाने वाला हूं। अगर आप चैनल पर पहली बार आएंगे उनके सभी ऑफिशियल अपडेट्स के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और सभी सोशल मीडिया का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर इंस्टेंट अपडेट के लिए फॉलो कर सकते हैं। वीडियो आप देख रहे हैं, आप IGNOU का मेन पेज खुला हुआ है। इस मेन पेज पे अलर्ट सेक्शन में आप आएंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अभी अलर्ट सेक्शन में लाइव कर दिया गया पोर्टल को। Online registration for thirty six convocation is live for student, इस पे क्लिक करके इस पेज पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है कि आपका दो थर्टी सिक्स कन्वोकेशन होने वाला है, वो कब होने वाला है, नेक्स्ट ईयर, जो कि Jan and Feb twenty twenty three में होने वाला है। तो इसके पहले जो कन्वोकेशन था वो थर्टी फिफ्थ कन्वोकेशन था। अगर किसी ने स्टूडेंट ने डिग्री नहीं ली है कैसे लेना, आगे मैं वीडियो में बताऊंगा, लेकिन पहले थर्टी सिक्स कन्वोकेशन के बारे में बात करते हैं। तो अभी लाइकली टू बी हेल्ड है Jan Feb twenty twenty three में, तो कंफर्म डेट नहीं है, बट रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन कर दिया गया है। और सबसे पहले ही बहुत सारे स्टूडेंट को मैं जो है प्रॉब्लम आने वाली है, जो मैं कंफर्म कर दूं शुरू में ही, ताकि आप कंफ्यूज ना हो, परेशान ना हो। तो अभी जब आप फॉर्म रजिस्ट्रेशन करने जाएंगे, किसी किसी स्टूडेंट का उसमें हो सकता है आपका डाटा नहीं दिखाएगा, तो घबराने वाली बात नहीं है। ये फॉर्म काफ़ी लंबे समय तक चलेगा, इसकी कोई अभी लास्ट डेट मेंशन नहीं की गई है, तो अभी लास्ट डेट आएगी भी नहीं। लगभग दिसंबर तक आप दिसंबर तक आप भर सकते हो इस फॉर्म को, ठीक है। अभी कोई लास्ट डेट वाला लफड़ा नहीं है, तो चेक करते रहिएगा। बहुत सारे स्टूडेंट जब फॉर्म भरने जाएंगे इसको तो उनका डिटेल इसमें नहीं दिखाएगा, तो कोई घबराने वाली बात नहीं है। नीचे कांटेक्ट ईमेल दिया हुआ है, उस पर कांटेक्ट करते रहिएगा, ये अपडेट होता रहेगा, क्योंकि जो इसमें डिग्री अवार्ड की जाने वाली है, आप जैसा कि अभी देख पाएंगे यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट में ही, फर्स्ट जो है बुलेट्स में मेंशन किया गया है, the student completed their program in study of study in December twenty twenty one and June twenty twenty two. December twenty twenty one का एग्जाम मार्च अप्रैल में हुआ था, अभी जो है जून ट्वेंटी ट्वेंटी टू का भी रिसेंटली फाइव सितंबर को खत्म हुआ है। तो जिनका रिजल्ट आता जा रहा है, जिनको डिग्री मिलती जा रही है अभी, ठीक है। काफी सारे स्टूडेंट हैं जो दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन का भी रिजल्ट अभी नहीं आया है, बहुत सारे स्टूडेंट का, किसी ने रिवैल्यूएशन के लिए डाला था, किसी का भी फाइनल रिजल्ट ही नहीं आया है। तो सबसे पहले आपको मिलती है provisional certificate and marksheet, वो आपको मिल जाती है जब आपका पूरा फाइनल रिजल्ट आ जाता है, आपके रजिस्टर्ड एड्रेस पे भेज जाती है, या फिर आप बाई हैंड रिसीव कर सकते हैं IGNOU हेडक्वार्टर मैदान गढ़ी में जो है दिल्ली में, वहां से, और वहां से बाकी आपको आपके रजिस्टर्ड एड्रेस पे पोस्ट भी कर दिया जाता है, तो वो आपको मिल जाता है आपका रजिस्टर्ड एड्रेस पे। अगर नहीं मिलता है तो रिटर्न होके आपका हेडक्वार्टर में वापस आ जाता है, तो उसको आप यहाँ आके ले सकते हैं या फिर कांटेक्ट कर सकते हैं जो भी registrar S S E D at IGNOU dot A C dot, या फिर बी डी है तो B D result, M D master degree है तो M D result, C P result, P जो है डी पी रिजल्ट, इस तरीके से आप कॉन्टैक्ट करके या फिर आईग्राम पे भी ग्रीवेंस डाल के अपनी क्वेरी जान सकते हैं कि आपका आपका जो है आपका मार्कशीट और सर्टिफिकेट डिस्पैच हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये रही मार्कशीट प्रोविजनल की बात। अब डिग्री की बात कर रहे हैं जो कि थर्टी सिक्स कन्वोकेशन का है, उस पर डिटेल में बात करते हैं। तो अभी के लिए जो मैंने प्रॉब्लम अभी आप फेस करोगे वो मैंने बता दिया, और किन किन स्टूडेंट को इसमें डिग्री दी जाएगी। अब इसमें बहुत सारे स्टूडेंट पूछेंगे मैंने थर्टी फिफ्थ में रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो क्या इसमें हो जाएगा? नहीं, इसमें केवल जो स्टूडेंट दिसंबर दो हज़ार इक्कीस और जून दो हज़ार बाईस में पास करेंगे उन्हीं स्टूडेंट्स को थर्टी सिक्स कन्वोकेशन में जो है अलाउ किया जाएगा, जो कि अभी यहाँ पे आगे मेंशन होगा कि कहाँ पे होने वाला है, मैं आगे पढ़ूंगा अभी पता चल जाएगा। और दूसरे पॉइंट पे ही मेंशन किया गया है यहाँ पे कि स्टूडेंट कन्वोकेशन अटेंड कहाँ करेंगे। स्टूडेंट जो कन्वोकेशन अटेंड करेंगे their regional centre, अपने रीजनल सेंटर पे अटेंड करेंगे, या फिर जो भी उनका जहाँ पे उनको वेन्यू दिया जाएगा वो वहाँ पे अटेंड कर सकते हैं। Student shall convocation their regional centre where they belong, मतलब कि जो स्टूडेंट जिस रीजनल सेंटर से बिलोंग करते हैं वहाँ पे उनका कन्वोकेशन कंडक्ट करवाया जाएगा, तो वहाँ पे आप जा सकते हैं। ठीक है, तो आपको वेन्यू आपके रीजनल सेंटर के वेबसाइट पे ही पता चल जाएगा। स्टूडेंट गिवन ऑप्शन, स्टूडेंट जब आप फॉर्म भरोगे तो उसमें ऑप्शन दिया जाएगा कि आप इन पर्सन आके जो है कन्वोकेशन अटेंड करना चाहते हैं या बाई पोस्ट चाहते हैं अपना डिग्री डिप्लोमा, तो उसमें ऑप्शन रहेगा, वो आप चूज कर सकते हो। ठीक है, all the student are required to fill their present address at which they want to receive their degree diploma certificate. जो भी आप जिस भी एड्रेस पे अपना डिग्री डिप्लोमा रिसीव करना चाहते हो, आपका एड्रेस कुछ और भी हो सकता है रजिस्ट्रेशन में, बट जब फॉर्म भरोगे आप उसमें अपना करंट एड्रेस चूज कर सकते हो जहां पर अपना डिग्री डिप्लोमा सर्टिफिकेट चाहते हो, तो अपना एड्रेस आप वहां पे क्लियरली मेंशन कर देना अगर आपको बाई पोस्ट चाहिए हो तो। ठीक है, in case of convocation is not held regional centre due to any circumstances where where the student belongs to his he she shall have attend the convocation at other nearby regional centre which may be mostly in same state nearby. Means जो अगर किसी सर्कमस्टेंस में आपके रीजनल सेंटर में हेल्ड नहीं होता है तो जो उनका नियर बाय रीजनल सेंटर होगा वहां पे हो सकता है कंबाइनली हो, तो वहां पे आप अटेंड करेंगे, वहां आपको, आपको इंटीमेशन इसके रिगार्डिंग इस लेटर इशू किया जाएगा बाई पोस्ट लेटर वगैरह, या फिर आपको ईमेल पे या फिर आपके जो है रीजनल सेंटर की वेबसाइट पे बताया जाएगा कि वहां पे आप जाके अपना कन्वोकेशन अटेंड करेंगे। ठीक है, अगर किसी कारणवश लास्ट वाले पॉइंट में अगर अपना आप कन्वोकेशन अटेंड नहीं कर पाते, चाहे वो हेडक्वार्टर में हो या रीजनल सेंटर पे हो या कहीं पे भी हो, तो आपको बाई पोस्ट आपके रजिस्टर्ड एड्रेस पे भेजा जाएगा। ठीक है, या फिर आप अपने रीजनल सेंटर या हेडक्वार्टर जहां से भी आपका लेटर आया है, जहां पे आपका कन्वोकेशन था, वहां पे आप जाके बाद में रिसीव कर सकते हैं बाई हैंड या फिर बाई जो है पोस्ट आपको मिल जाएगा। बेसिकली बहुत कई बार होता है कि वो पोस्ट से सेंड नहीं करते, तो जो आपका कंसर्न रीजनल सेंटर रहता है, एवरी कन्वोकेशन के बाद कंसर्न रीजनल सेंटर पे जो है डॉक्यूमेंट्स आपका जो है डिग्री डिप्लोमा सर्टिफिकेट भेज दिया जाता है, तो वहां से आप रिसीव कर सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, इंस्ट्रक्शन फॉर the student. जो आपका फॉर्म भरने के लिए इंस्ट्रक्शन है, ये ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है थर्टी सिक्स कन्वोकेशन के लिए, तो आप भर सकते हैं इसको जो भी एलिजिबल स्टूडेंट है जो कि दिसंबर इक्कीस और जून दो हज़ार बाईस में पास आउट किए हैं। ठीक है, एलिजिबल स्टूडेंट ऑनलाइन जो डिग्री डिप्लोमा सर्टिफिकेट के लिए फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे मेंशन किया गया दूसरे पॉइंट में, जो कि MPhil, PhD, master, bachelor पीजी डिप्लोमा, डिप्लोमा के लिए छह सौ रुपये फीस होने वाली है, ठीक है, देख लीजिएगा यहाँ पे मेंशन किया गया है। और नेक्स्ट जो है पीजी सर्टिफिकेट और जो है सर्टिफिकेट प्रोग्राम्स के लिए वो दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट मतलब पर प्रोग्राम होने वाली है, ठीक है। तो इस हिसाब से भरेंगे। Debit, credit card, net banking से आप जो है भर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपके पास कोई भी कार्ड हो किसी भी बैंक का, आप भर सकते हैं, ठीक है। ये सब करने के बाद अपना एक्नॉलेज रिसिप्ट जो है, एक्नॉलेजमेंट आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं, जिसके थ्रू आप अगर मान लीजिए कन्वोकेशन नहीं जा पाए तो ये रिसिप्ट होने होगा आपके अपने रीजनल सेंटर पे दिखा के अपना जो है वहां से डिग्री सर्टिफिकेट ले सकते हैं बाद में भी। तो ये इस पे क्लिक करेंगे तो ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप जो है अपना एनरोलमेंट नंबर वगैरह डाल के पासवर्ड वगैरह जो भी बनाए रहेंगे करके सर्च करके रिसिप्ट डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। कोई क्वेरी है, कोई प्रॉब्लम है, कोई इश्यू आ रहा है, और ये सर्टिफिकेट अड़तालीस आवर्स में जनरेट होगा मे बी, तो अड़तालीस आवर बाद आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। कोई क्वेरी वगैरह है तो ईमेल कर लीजिए, कोई डिस्क्रिपेंसी जो भी क्वेरीज वगैरह के रिगार्डिंग है तो यहाँ पे ईमेल दिया गया है, कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, उस पर ईमेल कर सकते हैं। कोई जनरल क्वेरी है, कोई और इंक्वायरी करना है तो आप इस वाले जो है कॉन्टैक्ट फोन नंबर पे कॉल कर लीजिएगा, या फिर कन्वोकेशन वाली इस वाली ईमेल पे जो है ईमेल कर सकते हैं, जो convocation at IGNOU dot A C dot in. एक इंपॉर्टेंट बात, बहुत सारे स्टूडेंट एम बी ए कर रहे होंगे, जो पुराने स्टूडेंट होंगे जुलाई दो हज़ार सत्रह बैच के या उससे पहले के होंगे, एम सी ए होंगे, एम कॉम होंगे, तो उससे मॉड्यूलर प्रोग्राम होता है, आपको डिप्लोमा भी मिलता है और आपका डिग्री भी मिलता है। तो पर डिप्लोमा पर डिग्री आपको सिक्स हंड्रेड जो है पर सर्टिफिकेट के लिए पे, पे करना पड़ेगा। जैसे एम कॉम में P G D I B O होता था, वो डिग्री भी मिलती थी और डिप्लोमा भी मिलता था। एम सी ए में आपको P G D C A का मिलता है और एम सी ए की भी डिग्री मिलती है, तो उनके लिए दो मतलब बारह सौ रुपये पे करना पड़ेगा, छह सौ रुपये पर सब्जेक्ट। एम बी ए में जैसे कि एक जनरल डिप्लोमा मिलता है और आपका एम बी ए डिग्री मिलती है, तो उसके लिए भी छह सौ छह सौ रुपये पे करना पड़ेगा। तो ये उन स्टूडेंट्स के लिए रेड कलर में मेंशन किया गया है। इस पे आप क्लिक करेंगे डिक्लेरेशन पे, उसके बाद फिर एग्री पे क्लिक करेंगे तो ये वाला पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ अपना एनरोलमेंट नंबर, पासवर्ड बनाना रहेगा, ठीक है। उसके बाद लॉगिन, न्यू रजिस्ट्रेशन करना, सॉरी पहले न्यू रजिस्ट्रेशन करना रहेगा। न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कीजिएगा। न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद अपना जो भी डिटेल वहां पे पूछेगा आपको, उसको फिलअप करना है पूरा, ठीक है। एनरोलमेंट नंबर डाल के सर्च कराएंगे, डिटेल दिखा देगा, उसको आपको फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड बना के लॉगिन करके फॉर्म भरना रहेगा आपको, बस जस्ट यही से। और इसके पहले भी वीडियो बनाया आप देख सकते हैं। और इसके बाद जो स्टूडेंट जो है थर्टी फिफ्थ कन्वोकेशन के, वो इस वाले पोर्टल पे आकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर रजिस्ट्रेशन किए हैं तो यहाँ पर डिग्री डिस्पैच का सर्टिफिकेट का यहाँ पर देख सकते हैं, भेजी गई है या नहीं भेजी गई है। और इससे रिलेटेड कोई सवाल है थर्टी फिफ्थ कन्वोकेशन के जो स्टूडेंट है वो मुझे आ, कौन आ, जो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं बाय कमेंट या बाय ईमेल, ठीक है। तो यही सब था इस वीडियो में, काफी इंपॉर्टेंट अपडेट था। अगर कोई सवाल है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चैनल में पहली बार आए हैं, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक नमस्कार, धन्यवाद।